Student नमस्कार एवरीवन, आज की न्यू वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में हम neet 2024 के लिए बायोलॉजी के very very important question practice करने वाले हैं। ये वीडियो आपको पूरा देखना है, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको प्रैक्टिस करवाने वाले हैं। इसमें क्या है देख सकते हैं आप, हम कौन से chapter के question practice करने वाले हैं, श्वसन और गैसों का विनिमय। इसमें neet 2024 biology के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो हम इसी के साथ बिना टाइम वेस्ट किए अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, हमें अपना टाइम बिल्कुल ही बर्बाद नहीं करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देख सकते हैं आप, फेफड़ों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कहलाती है। क्वेश्चन है हमारा फर्स्ट, फेफड़ों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कहलाती है। आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में भी बताना है, इसका राइट आंसर क्या है। देखते हैं आज सबसे ज़्यादा कौन आंसर राइट बता पाता है, उसका नाम उसका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो में लेने वाला हूँ। जो भी स्टूडेंट 10 में से 10 क्वेश्चन सही बताएगा उसका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो में लेने वाला हूँ। तो इसमें हमारा फर्स्ट आता है वायु कूपिका, और सेकंड में बी में आता है हमारा श्वास नली, और सी में आता है बाह्य नासा छिद्र, और डी में आता है श्वसनी एवं श्वसनिकाएँ। आपको बताना है फेफड़ों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कहलाती है। क्या कहलाती है? वायु कूपिका कहलाती है, श्वास नली कहलाती है, बाह्य नासा छिद्र कहलाती है, श्वसनी एवं श्वसनिकाएँ कहलाती है। आपको राइट आंसर आपको इसको बताना है क्या होगा। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ए, इसका ए आंसर राइट है, वायु कूपिका। क्या है ए, इसका राइट आंसर वायु कूपिका। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। श्वसन में प्रयुक्त ऊर्जा है, आपको बताना है श्वसन में प्रयुक्त ऊर्जा है, श्वसन में कौन सी ऊर्जा प्रयुक्त होती है। इसमें ए में ए है हमारा फर्स्ट भौतिक ऊर्जा, सेकंड है हमारा रासायनिक ऊर्जा, और सी है हमारा गतिक ऊर्जा, और डी है विद्युत ऊर्जा। आपको राइट आंसर बताना है श्वसन में प्रयुक्त ऊर्जा है क्या है। नंबर ए पे है भौतिक ऊर्जा, नंबर बी पे है रासायनिक ऊर्जा, नंबर सी पे है गतिज ऊर्जा, नंबर डी पे हमारा विद्युत ऊर्जा। आपको राइट आंसर बताना है। नंबर ए पे है भौतिक ऊर्जा, नंबर बी पे है रासायनिक ऊर्जा, नंबर सी पे गतिज ऊर्जा, नंबर डी पे है विद्युत ऊर्जा। श्वसन में प्रयुक्त ऊर्जा, तो आपको इसका राइट आंसर बताना है। राइट आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। क्या होगा, बी। आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। जो भी इसके 10 में से 10 क्वेश्चन सही बताएगा मैं उसका अगली वीडियो में नाम लेने वाला हूँ। इसका क्या होगा राइट आंसर बी, रासायनिक ऊर्जा। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देख सकते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है।
अंतःश्वसन के समय डायफ्राम होता है। इसमें करा अंतःश्वसन के समय डायफ्राम होता है, क्या होता है? देख सकते हैं ए पे है हमारा सामान्य, बी पे है गुम्बदाकार और सी पे हमारा चपटा और डी पे हमारा तिरछा। देखिए आप, ए पे हमारा सामान्य, बी पे है गुंबदाकार और सी पे हमारा चपटा और डी पे है तिरछा। आपको बताना अंतःश्वसन के समय डायफ्राम हमारा होता है। क्वेश्चन करा है हमारा जब अंतःश्वसन के समय हमारा डायफ्राम होता है, कैसा होता है? सामान्य होता है, गुंबदाकार होता है, चपटा होता है, तिरछा होता है। आपको इसका राइट आंसर बताना है, क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर सी है। क्या है? सी है। कैसा होता है हमारा? चपटा। क्या है? चपटा। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, तो विश्राम अवस्था में वयस्क की श्वसन दर क्या होती है? विश्राम अवस्था में वयस्क की श्वसन दर क्या होती है आपको बताना है। ए में हमारा 20 से 22 प्रति मिनट और बी में हमारा 18 से 20 प्रति मिनट और सी में है हमारा 16 से 20 प्रति मिनट और डी में है हमारा 14 से 16 प्रति मिनट। आपको इसका राइट आंसर बताना है। फर्स्ट है हमारा ए है 20 से 22 प्रति मिनट, बी है हमारा 18 से 20 प्रति मिनट और सी है हमारा 16 से 20 प्रति मिनट और डी है हमारा 14 से 16 प्रति मिनट। आपको इसका राइट आंसर बताना है, क्या होगा इसका राइट, राइट आंसर है सी। क्या है इसका राइट आंसर? सी, 16 से 20 प्रति मीटर मिनट। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फेफड़ों की कुल क्षमता होती है, क्या है हमारा? फेफड़ों की कुल क्षमता होती है पाँच हज़ार आठ सौ एम एल, तीन हज़ार पाँच सौ एम एल, चार हज़ार छः सौ एम एल, तेईस सौ एम एल। फेफड़ों की कुल क्षमता होती है। आपको इसका राइट आंसर बताना है। ए है हमारा अट्ठावन सौ एम एल, बी है हमारा पैंतीस सौ एम एल, सी है हमारा छियालीस सौ एम एल और डी है हमारा तेईस सौ एम एल। आपको इसका राइट आंसर बताना है, क्या होगा राइट आंसर? आप बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। कमेंट बॉक्स में भी इसका आप राइट आंसर बताइए क्या है इसका राइट आंसर, क्या होगा? ए। क्या होगा इसका राइट आंसर? ए, अट्ठावन, अट्ठावन सौ एम एल। क्या होगा? ए, अट्ठावन सौ एम एल, एम एल। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देख सकते हैं आप क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन? निमोनिया रोग का कारक है। आपको बताना है निमोनिया रोग का कारक है, निमोनिया रोग किससे होता है? ए में हमारा स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, बी, बी में हमारा विब्रियो कॉलेरी और सी में है हमारा डिप्लोकोकस और डी में देखते हैं हमारा क्या है, ट्राइकोमोनास। क्या है? ट्राइकोमोनास। देख सकते हैं आप, ट्राइकोमोनास। क्या है? ट्राइकोमोनास। आपको इसका राइट आंसर बताना है, क्या है इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर बताना क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ए, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देख सकते हैं हमारा राइट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? श्वसन दर किस समय सबसे कम होती है? हमारा क्वेश्चन नंबर सात है, श्वसन दर किस समय सबसे कम होती है? ए में हमारा खाते समय, बी में हमारा सोते समय, डी है खेलते समय, सी है हमारा खेलते समय, सॉरी डी है हमारा बोलते समय। आपको बताना श्वसन की दर किस समय सबसे कम होती है। राइट आंसर आपको इसका बताना क्या है। राइट आंसर क्या है इसका? होता है बी। श्वसन की दर किस समय कम होती है? सोते समय। बी राइट आंसर है, सोते समय। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देख सकते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ है हमारा। कृत्रिम श्वसन में रोगी के मुख में लगभग कितनी बार ज्वारीय आयतन से दुगनी हवा भरें? क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर आठ है, कृत्रिम श्वसन में रोगी के मुख में लगभग कितनी बार ज्वारीय आयतन से दुगनी हवा भरें? देख सकते हैं आप, इसमें ए में हमारा दस बार, बी में हमारा बारह बार, सी में है चौदह बार, डी ऑप्शन है हमारा सोलह बार। आपको इसका राइट आंसर बताना है क्या है। कृत्रिम श्वसन में रोगी के मुख में लगभग कितनी बार ज्वारीय आयतन में दुगनी हवा भरें? आपको इसका राइट आंसर बताना क्या होगा right answer. Question number D है, इसका राइट आंसर होगा बी। क्या होगा? बी इसका राइट आंसर है बारह बार। कितना? बारह बार। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है हमारा, देख सकते हैं आप क्वेश्चन नंबर नौ।
Question number नौ है हमारा, नौ है हमारा, एक बार श्वसन में ली गई तथा बाहर निकाली गई वायु कहलाती है। एक बार श्वसन में ली गई ली गई तथा बाहर निकाली गई वायु कहलाती है। अपशिष्ट वायु, ए पे हमारा अपशिष्ट वायु, बी पे हमारी जैव वायु, सी है हमारी ज्वारीय वायु, डी है हमारा उपयुक्त सभी। आपको बताना है एक बार श्वसन में ली गई तथा बाहर निकाली गई वायु क्या कहलाती है। तो क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन क्वेश्चन है हमारा। क्वेश्चन कौन सा हमारा? नाइन क्वेश्चन है। आपको इसका राइट आंसर बताना है क्या कहलाती है? ज्वारीय वायु। इसका राइट आंसर क्या होगा? सी, ज्वारीय वायु। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मानव फेफड़े में, मानव में फेफड़े विभक्त होते हैं। क्या है हमारा क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर दस है हमारा। मानव में फेफड़े विभक्त होते हैं। देखिए फर्स्ट ए है हमारा तीन दाहिनी तथा दो बाईं पालियों में, बी है हमारा दो दाहिनी तथा तीन बाईं पालियों में, सी है हमारा दो दाहिनी तथा दो बाईं पालियों में, और डी है हमारा उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको इसका राइट आंसर बताना है, क्या होगा राइट आंसर बताइए आप। राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर हमारा दस है, तो इसका राइट आंसर होगा ए, तीन दैनी तथा दो पालियों में होते हैं। मानव में फेफड़े विभक्त होते हैं तीन दैनी तथा दो पालियों में। और इसी के साथ हम हमारे क्वेश्चन आज के एंड होते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार एवरीवन, हम आपको न्यू वीडियो में मिलते हैं।